Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको kurti का Stiching दिखाएंगे। Cutting का वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर दिया था, अभी हम आपको Stiching का वीडियो बताएंगे, स्टिच करके आपको दिखाएंगे। तो हमारे वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिए। तो सबसे पहले हम गले की पट्टी से स्टार्ट करेंगे। बैक साइड और फ्रंट साइड दोनों की पट्टियों को हम स्टिच करेंगे। तो ये बैक साइड की पट्टी को हमने कट कर लिया था, जिस तरह से हमने आपको बताया था वैसे हमने कट कर लिया है। अभी इसको हम यहाँ से ज्वाइन कर देंगे। करीब आधे इंच पे हम सिलाई लगाएंगे यहाँ पे। ये हमारी पट्टी लग चुकी है और यहाँ पे हमने कट लगा दिया है। कट हमारे सिलाई पे नहीं आना चाहिए, सिलाई के ऊपर ही रहना चाहिए। और इसके बाद हम इसको पलट देंगे और पलटने के बाद चाहे तो आप तुरपई कर दीजिए और चाहे तो मशीन से ही सिलाई कर दीजिए। हम तो यहाँ पे मशीन से सिलाई कर रहे हैं। उसके लिए हम यहाँ पे इसको मोड़ेंगे और फिर इस तरह से मोड़ के यहाँ पे पिनअप कर लेंगे, पिन से सिक्योर कर लेंगे, जिससे कि हमें सिलने में आसानी हो। अभी हम यहाँ से मशीन से सिलाई कर देंगे। हमने पीछे की पट्टी को लगा दिया है, अभी हम आगे की पट्टी को लगाएंगे। आगे की साइड में हमें डिज़ाइन बनाना है, तो उसके लिए हमने ये पट्टी लिया है। हमने ये 4 इंच का पट्टी लिया है और इधर 2 फोल्ड किया है और इधर से 2 इंच है, यानी 4 इंच इधर से भी है, 4 इंच इधर से भी। और यहाँ से हमने 1 इंच, आधा इंच से भी कम का यहाँ पे निशान लगाना है आपको। और उसके बाद इस निशान को यहाँ 2 इंच निशान पे मिला लेना है। ऐसे तिरछा करके हमें मिलाना है, या तो फिर आप ऐसे डायरेक्ट कट कर दें। तो हमको ये फिर कट कर लेना है इस तरीके से। अब इसका हमें बीच का सेंटर लेना है। यहाँ बीच में हमें इस पर कट का निशान लगा देना है, पता चले ये हमारा सेंटर है। तो ये जो हमने कट किया था पट्टी, उसको हम यहाँ से रखेंगे, इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे हम पिनअप कर लेंगे। अभी हम यहाँ से स्टिच करेंगे, यहाँ से आके कॉर्नर से आके इसके बाद फिर से इधर हम घुमा के यहाँ तक स्टिच कर लेंगे, यानी पट्टी को ज्वाइन कर लेंगे।
ये हमने पट्टी को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम ये इसकी Cutting कर देंगे इस तरह से। अब यहाँ पे हम कट लगा लेंगे, यहाँ पे भी हम कट लगा लेंगे, यहाँ भी हम कट लगा लेंगे। अब इसको हम पलट देंगे। अब ये पट्टी को हम मोड़ के यहाँ पे सिलाई कर देंगे और आप चाहे तो तुरपाई कर सकते हैं। ये हमने स्टिच कर लिया है। अभी हम यहाँ से लेस अटैच करेंगे। अभी इसी तरह से हम इस साइड भी लेस को अटैच करेंगे इस तरह से। ये हमारा लेस अटैच हो चुका है। अब साइड में हमें एक लेस और अटैच करना है।
लेस हमारा अटैच हो चुका है। अब यहाँ पे हम गले की पट्टी अटैच करेंगे। इस तरह से हम कपड़े को रख के गले की पट्टी को कट कर लेंगे, ऐसा निशान लगा लेंगे। यहाँ से थोड़ा हम एक्स्ट्रा लेंगे और लगभग 1 इंच तक की पट्टी हम निकाल लेंगे। इसको हम कट कर लेंगे। ये कपड़ा हम डबल कर देंगे तो हमारा साथ में दोनों पट्टी निकल जाएगा। ये हमारे दोनों साइड की पट्टी कट हो गई है। अब हमें कपड़े पे रख के इस तरह से हम रखेंगे पट्टी को और यहाँ से हम स्टिच करना चालू कर देंगे। तो इसी तरह से हमें इस साइड भी पट्टी को यहाँ पे अटैच कर देना है। इसे रखेंगे और साइड साइड से स्टिच कर देंगे। इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ से स्टिच करना चालू कर देंगे। इसे ही हम दोनों साइड कट लगा के उसके बाद इसको पलट के सिलाई कर देंगे। गले की पट्टी को भी हमने अटैच कर लिया है, यहाँ पे सिलाई कर दिया है। अब हम पीछे का और आगे का दोनों यहाँ से ज्वाइन करेंगे, यानी दोनों का शोल्डर ज्वाइन करेंगे। ये जो हमारा एक्स्ट्रा है इसको कट कर देंगे। ये हमारा बैक साइड, ये फ्रंट साइड, दोनों को हमें उल्टा करना है। ये इस साइड उल्टा है, ये इस साइड उल्टा है। अभी दोनों को हम यहाँ शोल्डर लेके यहाँ पे आधे आधे इंच पे सिलाई कर देना है और उसी तरह से हमें इस साइड भी सिलाई कर देना है। ये हमारा अटैच हो गया है फ्रंट और बैक। इसको हम सीधा कर ले रहे हैं।
तो चोली का घेर लगाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ बीच से सेंटर ले लेना है। यहाँ से हमारा सेंटर है, इस साइड भी हम निशान लगा देंगे। तो पीछे की साइड भी हम बीच का सेंटर निकालेंगे। तो ये आ रहा है हमारा बीच का सेंटर। यहाँ पे चाहे तो आप थोड़ा सा कट लगा दीजिए या तो फिर निशानी लगाइए। अभी इसी तरह से हम फ्राक का भी यानी घेरे का भी सेंटर लगाएंगे। ये हमारा घेरा है तो इसका भी हम सेंटर ले लेंगे डबल फोल्ड करके। ये हमने डबल फोल्ड किया, ओके। यहाँ से हम कट लगा देंगे इस तरह से, या तो फिर निशान लगा दीजिए। इसी तरह से हम इस साइड का भी कर देंगे, यहाँ पे भी हम कट लगा लेंगे। अब इसको हमें जॉइंट कैसे करना है वो हम आपको बताएंगे। यहाँ तक जो हमने निशान लगाया है यहाँ तक हम सीधी सिलाई करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे प्लेट डालना चालू कर देंगे। तो हमें यहाँ पे ये ध्यान देना है, जो हमने सेंटर पे कट लगाया था ये कट हमारा इस सेंटर पे आना चाहिए। हमें इस तरह से एडजस्ट करके प्लेट को लगाना है। अब यहाँ से हम प्लेट डालना चालू कर देंगे। इस तरह से हम छोटी छोटी प्लेटें डालना चालू करेंगे।
जिस तरह से हमने फ्रंट साइड का अटैच किया था उस तरह से हम बैक साइड का भी अटैच करेंगे। हमने kurti का प्लेट्स बना लिया है। अब हम आस्तीन लगाएंगे इसमें। तो सबसे पहले हम आस्तीन को बनाएंगे। सबसे पहले हम आस्तीन को नाप लेंगे। हमें रेडी का माप लगाना है इसमें, जितना हमें रेडी रखना है उतना निशान लगा लें। तो आस्तीन हमें 10 रेडी रखना है, तो यहाँ Stiching के लिए हम आधा इंच छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ से हम 10 इंच पे आस्तीन की लंबाई रखेंगे। इतना हम फोल्ड कर लेंगे, इस पर स्टिच कर देंगे और उसके बाद हम लेस इस पर अटैच करेंगे। हमने इस तरह से दोनों आस्तीन को स्टिच कर लिया है। अब इस पर हम लेस लगाएंगे। कुछ इस तरह से अटैच करेंगे, इसको बीच में लगाएंगे और ये वाले लेस को हम आगे लगाएंगे और उसके बाद यहाँ पे लगाएंगे। इस तरह से हमें अटैच करना है। तो सबसे पहले हम ये वाले लेस को लगाएंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम रेडी का निशान लगा लेते हैं। रेडी हमारा 10 है तो हमने ये 5 इंच पे लिया है। ओके, इस तरह से दोनों पे निशान लगा लेंगे और फिर लेस को हम यहाँ से लगाएंगे। तो हम रेडी नाप से थोड़ा 1 इंच आगे से हम लेस अटैच करेंगे और इसको हम कपड़े से थोड़ा नीचे ही लगाएंगे, क्योंकि अगर कपड़े के आगे हम इस तरह से लगा देंगे तो हमें चुभेगा यहाँ पे, तो इसलिए हम कपड़े के ऊपर ही रखेंगे, थोड़ा अंदर ही रखेंगे इस तरह से। अब इसके बाद हम ये वाले लेस को लगाएंगे।
सेम इसी तरह से हम दूसरे वाले आस्तीन में भी लेस को अटैच कर लेंगे। हमने दोनों आस्तीन में लेस को अटैच कर लिया है। अब हम kurti में आस्तीन को अटैच करेंगे। तो सबसे पहले इसको फोल्ड करके हम यहाँ पे ये जो हमारा बीच का भाग आ रहा है यहाँ पे हम कट या निशान लगा देंगे। यहाँ पे हम कट कर दे रहे हैं, सेम वैसे उसमें भी कर देंगे। ये हमने आस्तीन को बराबर फोल्ड करके यहाँ पे हमने बीच का कट लगा लिया है। kurti ले लेंगे। अब ये जो kurti में थोड़ा सा बढ़ गया है इसकी हम Cutting कर लेंगे। अब हम आस्तीन को लगाना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमें, जैसा कि हमने Cutting करते टाइम बताया था और हमने यहाँ पे लिख भी दिया था, ये हमारा फ्रंट साइड है यानी आगे की साइड का, तो ये kurti में आगे की ही साइड में आना चाहिए। तो इसको हम इस तरह से रखेंगे। ये हमारा बीच का और ये दोनों को हम यहाँ से रखेंगे और ये हमारे फ्रंट साइड में ही आ रहा है, ये हमने जो लिख के रखा था, तो ये हमारा फ्रंट साइड में ही आना चाहिए, नहीं तो kurti की फिटिंग अच्छी नहीं आएगी। यहाँ से ही हम सिलाई स्टार्ट करेंगे, जिससे कि हमारा कोई भी भाग छोटा या बड़ा ना हो, इसलिए हम बीच से सिलाई स्टार्ट करते हैं। तो ये जो हमारे कॉर्नर पे कपड़ा आता है इसको हम इसे फोल्ड कर देंगे, या तो फिर आप यहाँ से कट भी कर सकते हैं इसको इस तरह से। तो चलिए इसको भी सिल लेते हैं। खिंचाव बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए, दोनों बराबर हमें दोनों कपड़े को बराबर लेके सिलना है। फ्रंट साइड को हमने अटैच कर लिया है। अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो हमारा बैक साइड का भी अटैच हो जाएगा।
जिस तरह से हमने स्लीव को अटैच किया है इसी तरह से हम वो साइड भी स्लीव को अटैच कर लेंगे। हमने दोनों साइड स्लीव को अटैच कर दिया है। अब हम फिटिंग का निशान लगाएंगे। हमने फिटिंग का निशान लगा दिया है। अब हम इसकी Stiching कर देंगे। इस तरह से हम उस साइड भी फिटिंग का निशान पे Stiching कर लेंगे। दोनों साइड पे हमने फिटिंग का सिलाई कर दिया है। इस तरह से हमने स्लिट को यहाँ से 12 इंच पे खोला है। यहाँ से हमारा चौक रहेगा यानी स्लिट रहेगा। अभी हम इस चौक की सिलाई करेंगे यानी स्लिट की सिलाई करेंगे। तो उससे पहले हमें एक छोटा सा लूप बनाना है जिसमें कि हम डोरी अटैच करेंगे। तो वो पहले बना लेंगे, उसको यहाँ अटैच कर लेंगे। उसके बाद हम इसकी सिलाई कर देंगे। अब हम स्लिट की सिलाई करेंगे। तो यहाँ से हम फोल्ड करके इस तरह से यहाँ पे स्लिट की सिलाई करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे छोटा सा लूप लगाएंगे। हमने स्लिट को फोल्ड करके पिनअप कर लिया है जिससे कि हमें Stiching करने में आसानी हो। तो इस तरह से हम दोनों साइड के स्लिट को पिनअप कर लेंगे। अब हम इसकी Stiching चालू कर रहे हैं। ये मैंने स्लिट को बना लिया है दोनों साइड से इस तरह से।
अब हम यहाँ पे एक लूप लगा देंगे स्लिट के पास। डोरी अटैच करने के लिए हम ऐसा छोटा सा एक लूप बनाएंगे और इसको हम इसके अंदर इस तरह से अटैच कर लेंगे। यहाँ पे हम इसमें डोरी लगाएंगे। तो चलिए इसको अटैच कर लेते हैं। हम बहुत छोटा सा ही लूप लगाएंगे, सिर्फ डोरी जाने भर के लिए। तो इसको हम अंदर से लगाएंगे, बाहर से हमारा इतना छोटा सा दिखना चाहिए बस। तो इसको हम उल्टा करेंगे और लगा लेंगे। अब इस तरफ भी हम ऐसे लगा लेंगे। यहाँ से हम सिलाई कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने दोनों साइड में लूप अटैच कर लिया है। उल्टे साइड में, सीधे साइड से हमारा नहीं दिख रहा है, बहुत थोड़ा सा ही दिख रहा है। इसी में हम डोरी को अटैच करेंगे। तो अभी सबसे पहले हम एक साइड लेस लगाएंगे नीचे और साइड में। अभी हम ये स्लिट पे लेस अटैच करेंगे यहाँ पे और उस साइड भी, ये दोनों साइड, और उसके बाद नीचे। तो सबसे पहले हम नीचे ही लेस को लगा ले रहे हैं। सबसे पहले हम नीचे ही लेस को अटैच करेंगे। तो ये वाला लेस हम नीचे लगा रहे हैं। हम इस साइड भी सिलाई कर देंगे। नीचे की साइड लेस हमने अटैच कर दिया है। अब हम साइड में लगाएंगे लेस को।
पानी गिर रहा है।
साइड में यानी स्लिट में हम ये लेस अटैच करने वाले हैं
चटना
और सिर्फ आगे की साइड लगाएंगे, पीछे की साइड नहीं लगाएंगे। यहाँ से हम लगा रहे हैं,
हल्लू आटा।
इसको यहाँ से मोड़ के अटैच करेंगे।
तक पहुंच गए हैं ऊपर तक। अब यहाँ से लेस को हम कट कर देंगे और मोड़ देंगे।
आटा का कटना निकाल लिया। कटना निकाल लिया। ये बड़ा पापा कटना।
तो हमारे ये दोनों साइड पे, दोनों स्लिट पे हमने अटैच कर दिया है लेस को। और इधर नीचे भी हमने ये वाला लेस लगाया है और दोनों साइड हमने ये लगाया है। तो अभी हम आपको इसका फाइनल लुक दिखाएंगे।